Virtual trading या paper trading, जिसमें आप एक्चुअल में अपना पैसा नहीं लगाते लेकिन मार्केट में order प्लेस करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस देखते हैं, एनालिसिस करते हैं, ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज, इंडिकेटर्स का इस्तेमाल करते हैं और मार्केट को समझने की कोशिश करते हैं बिना किसी अपने पैसे के रिस्क के। आज हम paper trading या virtual trading के बारे में बात करेंगे, प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन देंगे, TradingView का इस्तेमाल करेंगे। TradingView एक ऐसा प्लेटफॉर्म है that helps you in understanding the technical aspects of the stock market. TradingView के पहले भी हम एक दो वीडियो लेके आ चुके हैं और आने वाले समय में इस प्लेटफॉर्म के और भी फीचर्स को एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन आज बात करेंगे paper trading के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। paper trading क्या है? सिंपल भाषा में दोस्तों, वर्चुअल लेवल पर ट्रेडिंग करनी है, आपने अपना पैसा लगाना नहीं है, टेंशन नहीं लेनी है, लेकिन इसके कुछ फ़ायदे भी हो जाते हैं, कुछ नुकसान भी। बात भी करेंगे, साथ में डेमोन्स्ट्रेशन भी करेंगे। तो चलते हैं TradingView की विंडो में। तो दोस्तों, जैसे ही TradingView पे आप चार्ट खोलेंगे तो आपको ट्रेडिंग पैनल नाम का एक नीचे टैब दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। उसमें बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, उसमें paper trading टैब पे क्लिक करना है और कनेक्ट करना है अपने TradingView प्लेटफॉर्म को। जैसे ही आप करेंगे तो कुछ इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। अब कोई भी पर्टिकुलर स्क्रिप्ट उठाइए, अब आप दुनिया के virtual trading की दुनिया में आ चुके हैं, ऐसा कहना चाहिए मुझे। तो virtual trading के स्पेस में आप एक्चुअल में अपना पैसा नहीं लगा रहे, लेकिन ट्रेडिंग प्लेस करेंगे। किस तरह से, देखिए अभी फॉर एग्जांपल मेरे सामने एक चार्ट खुला हुआ है इन्फोसिस का। अगर मैं इसमें देखता हूँ तो आज मार्केट थोड़ा ठंडा है, मार्केट में ये स्टॉक गिरा हुआ है, इनफैक्ट सारी की सारी मार्केट गिरी हुई है। तो इन्फोसिस के स्टॉक में अगर मैं एज ऑफ now buying करना चाहता हूँ, मुझे उस प्राइस पे मिल रहा है जिस प्राइस पे जनरली ये स्टॉक अवेलेबल नहीं होता, मैं यहाँ से नया ऑर्डर भी क्रिएट कर सकता हूँ। Versus I can actually go ahead and do the trade settings. Trade पे जाके आप ट्रेडिंग सेटिंग्स में क्लिक करके बाय एंड सेल बटन्स भी लगा सकते हैं। By default buy and sell buttons available नहीं होंगे, आप जैसे ही यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे बाय एंड सेल बटन आ जाएंगे। द खूबी इन बाय एंड सेल बटन की खूबी ये है कि ये सिंगल क्लिक ऑर्डर होते हैं। जैसे ही आपने बटन पे क्लिक किया आपका ऑर्डर प्लेस हो जाता है, ट्रेड प्लेस हो जाता है। नॉनदलेस अगर आपको खुद से ऑर्डर प्लेस करना है तो क्रिएट न्यू ऑर्डर पे जाइए। अब आपके सामने विंडो खुल गई है, बाय प्राइस क्या है, सेल प्राइस क्या हो सकता है, आप अपने हिसाब से लिमिट ऑर्डर भी लगा सकते हैं। मार्केट ऑर्डर में कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली जो आप करते हैं ट्रेड प्लेसमेंट किसी भी ट्रेडिंग एप्लीकेशन में वैसा ही मोर और लेस दिखेगा। Market order, limit order, stop loss order आप खुद से पिक आउट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल इस केस में मैं लिमिट ऑर्डर लेके चलता हूं तो उस हिसाब से मैं अपने प्रॉफिट को और अपने स्टॉप लॉस को डिफाइन करूंगा।
वन फाइव फोर ज़ीरो पे मैंने बाय किया है। सेल प्राइस बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आया है पंद्रह सौ पचहत्तर। I can change it, मैं इसको बढ़ा सकता हूँ, मैं इसको कम भी कर सकता हूँ, मैं इसको टिक्स के लेवल पे डिफाइन कर सकता हूँ, मैं इसको परसेंटेज लेवल पे डिफाइन कर सकता हूँ, मैं इसको डॉलर लेवल पे भी डिफाइन कर सकता हूँ। क्योंकि देखिए मैं जो ये प्राइस देख रहा हूँ ये रुपए में है। If I just increase this तो मेरा रुपया एकदम से बढ़ जाएगा, फिर आई जस्ट इंक्रीज दिस तो you can do the math. आपको क्विकली जंप करना है तो डॉलर कर दीजिए, अगर आपको क्विकली परसेंटेज पे बात करनी है तो वहाँ पे भी अच्छा खासा जंप आ जाएगा। uh, तो you just have to figure out कि किस तरह के प्राइस पॉइंट्स पे आपको एग्जिट करना है, at what parameter level. Ticks, price, dollar, percent, चार ऑप्शन मिलते हैं आपको। Let's say I keep it at the default level. मैं इसको पंद्रह सौ पचहत्तर के प्राइस पॉइंट पे बाय एंड सेल करना चाहता हूँ। मैं इसको डिफाइन कर सकता हूँ कि किस पर्टिकुलर पॉइंट पे मेरे को आ, मैं क्या डे ऑर्डर देख रहा हूँ, स्विंग ट्रेडिंग देख रहा हूँ। I can define it the G T D order good till date. मैं गुड टिल डेट डालूंगा तो मैं डेट तक इस ऑर्डर की वैलिडिटी रख सकता हूँ। So that's pretty much it. मैं यहाँ पे जैसे ही बाय पे टैप करूँगा दोस्तों मेरा ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। मैंने बाय कर लिया है, डिपेंडिंग um, कि वो प्राइस पॉइंट टच हुआ या नहीं। अब आपको दिखाने के लिए एक मार्केट ऑर्डर भी प्लेस कर लेते हैं फॉर दैट मैटर। मैंने ये यहाँ पे देखिए मार्केट ऑर्डर प्लेस कर लिया है और जैसे ही मैंने ऑर्डर प्लेस किया है, जैसे आप स्क्रॉल अप करेंगे मेरा पोजीशन में मेरे को यहाँ पे अपना ऑर्डर ट्रेड प्लेस दिखता सामने दिख जाएगा। इन्फी का एक स्टॉक मैंने पंद्रह सौ चालीस रुपये बाय किया है। अभी प्रॉफिट एंड लॉस चल नहीं रहा है। I will wait for things to happen and in the mean time क्या करते हैं ना दोस्तों, एक आधी पोजीशन को शॉर्ट भी कर देते हैं। इन्फोसिस का स्टॉक मैंने अगर लॉन्ग किया है तो लेट्स से मैं टी सी एस का स्टॉक, I T में रहते हैं आजकल तो I T का ही करेंगे। टी सी एस का स्टॉक मैंने उठाया, टी सी एस की स्टॉक मैं लेट्स से मैं सेल करता हूँ। जैसे मैंने सेल किया, देखिए मेरी शॉर्ट पोजीशन आ गई है। अम, अभी मैं देखिए अभी जस्ट फॉर डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज़ आपको बाय एंड सेल करके दिखा रहा हूँ। आपको ऐसे बाय एंड सेल नहीं करना है, आपको अपना एनालिसिस, टेक्निकल इंडिकेटर्स, जो भी आप स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करते हैं, चार्ट पैटर्न्स देखते हैं, whatever you want feel like, वो सब करना है। तो कि, क्योंकि जब तक करेंगे नहीं ना तब तक आपको रियल ट्रेडिंग का है वर्चुअल ही, लेकिन आपको तो प्रैक्टिस करने आए हो ना आप, क्योंकि आगे चल के जब आप रियल में ट्रेडिंग करोगे तो भी ऐसी होने वाली है। तो मेक श्योर करें कि whatever you do here is more less the similar behaviour जो आप एक्चुअल में ट्रेडिंग जब करेंगे वैसा हो। देखिए जब लोग virtual trading करते हैं ना, देख तो पैसा आपको लाख रुपया शुरू में मिल गया, मैंने बैठे बैठे पाँच हज़ार के स्टॉक्स खरीद लिए। अब नॉर्मली मैं एक लाख तक खरीद सकता हूँ TradingView के इस डेमोन्स्ट्रेशन में, आप भी खरीद सकते हैं, लेकिन नॉर्मली एक लाख रुपया सबके पास शुरुआत में होता नहीं है, होता भी है तो एक लाख रुपया नहीं लगाते हैं एक बार में। Um, तो you have to just see how you want to do it. क्या कैपिटल आपका एक्चुअल में है, उसी उतने कैपिटल का ही ट्रेड प्लेस करें। ज़रूरी नहीं है सारे इंट्राडे करने हैं, ज़रूरी नहीं है सारे डिलीवरी में करने हैं, बट दोनों टाइप के करने चाहिए। सिर्फ इंट्राडे मत कीजिए और सिर्फ डिलीवरी मत कीजिए। अब देखिए मेरा प्रॉफिट हो रहा है दोनों ट्रेड पे। एक काम करते हैं ना, अब मान लेते हैं कि मेरे पास दस हज़ार रुपये हैं और मैं अदानी का कुछ खरीद लेता हूँ। अदानी का कोई भी स्टॉक आजकल टच करो ना, अदानी ग्रीन उठाते हैं। चलो अब अदानी ग्रीन का शेयर जो है वो थोड़ा सा कंसोलिडेट हो चुका है। I will place an order, trade पे गया मैं, क्रिएट न्यू ऑर्डर, मैं मार्केट ऑर्डर उठा लेता हूँ, पचास यूनिट उठा लेता हूँ और उठा लिए मैंने। अब थोड़ा गेम टाइट वाला खेलते हैं। देखिए अगेन मैं आपको याद दिला दूँ दोस्तों, एनालिसिस करने के बाद करना है। देखिए मैं थोड़ा सा अच्छा वॉल्यूम का स्टॉक उठा लिया। अब इस केस में आ, मैं अपने अगर होल्डिंग देखना चाहूँ, अकाउंट हिस्ट्री देखना चाहूँ तो मेरे सामने आ जाएगा, ट्रेडिंग जर्नल आ जाएगी, मैंने कितना प्रॉफिट कमाया। ये मेरी पोजीशन जो क्लोज हो चुकी है मोर और लेस। ये अभी मैं थोड़ा सा point one point two dollar के नुकसान पे था, अभी zero point eight five dollar के नुकसान पे हूँ। ओवर पीरियड ऑफ टाइम जैसे हम बात कर रहे हैं ना, देयर इज़ ए चांस कि वो ठीक ठाक प्रॉफिट पे निकल जाएगा। बट पॉइंट ये है कि आपको ट्रेडिंग एप्लीकेशन का डेमोन्स्ट्रेशन मिल रहा है। अगर आप एक बिगिनर ट्रेडर हैं तो उस केस में आपको पता लग जाएगा इसको इस्तेमाल करते हुए कि जब आप ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हैं तो किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। मेरे को TradingView का डेमोन्स्ट्रेशन बहुत ईजिली बता रहा है कि कौन कौन सी एप्लीकेशंस में कौन कौन सी फीचर्स हैं, क्या क्या एनालिसिस करने की ज़रूरत है मेरे को, क्या क्या एक ट्रेडिंग ऐप मुझे दे सकती है और ये एक्चुअली प्रोवाइड कर रही है। जब आप दुनिया में जाएंगे, जब आप सच में आईपीएल खेलेंगे, चौके छक्के लगाएंगे, तो नेट प्रैक्टिस वाली सारी वो जो शॉट्स हैं वो याद आ जाएंगी। देखिए बात कर रहे थे और देखिए मैं एक डॉलर के प्रॉफिट पे आ गया हूँ, एक डॉलर के नुकसान पे था, अब मैं वन पॉइंट टू डॉलर के प्रॉफिट पे हूँ। सो दैट्स द थिंग. अब मैं लेट्स से अपनी पोजीशन को क्लोज करना चाहता हूँ। अरे वाह, बैठे हुए अब मेरे को लग रहा है अरे यार one point eight nine dollars के प्रॉफिट पे हूँ मैं, क्या यार, अगर मैं सच में ये सच की दुनिया का प्रॉफिट होता तो क्या बात थी। एनीवे anyway, मैं अगर लालच ना करूं और क्लोज कर दूं अपनी पोजीशन को, मैंने पोजीशन क्लोज कर दी वन पॉइंट एट नाइन डॉलर पे, अकाउंट हिस्ट्री में गया, मेरा one point eight nine dollar virtual दुनिया का, थोड़ी असली में थोड़ी आना है, वर्चुअल दुनिया का प्रॉफिट मेरे सामने आ गया और मैंने अपनी ये देखिए अपना अकाउंट बैलेंस बढ़ा लिया। So that's what you do, but after analysis. Again I keep on repeating this, after analysis, after analysis, not just buy and sell on virtual trading as well. वहाँ पे भी एनालिसिस कीजिए। कैसे करेंगे देखिए, आप देखिए ये लेफ्ट पेन है ना सारा दोस्तों, लेफ्ट पेन में भरा पड़ा है ड्राइंग टूल्स के साथ, कुछ भी मर्जी कीजिए आप। I can just click on this and मैं कुछ ड्राइंग टूल्स ऐड कर सकता हूँ। Then I can add notes if I want to, मैं अपने पैटर्न्स ऐड कर सकता हूँ दोस्तों। देन अपनी पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन, ये तो स्माइलीज भी दे रहे हैं, इमोजीज भी दे रहे हैं, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रूलर लगा सकता हूँ मैं, थोड़ा जूम इन जूम आउट कर सकता हूँ। It's too much to do within this application दोस्तों। और तो और I can just right click on this, आप राइट क्लिक कीजिए, आप अलर्ट्स uh, लगा सकते हैं, वॉच लिस्ट में इसको ऐड कर सकते हो, ड्राइंग लाइंस यूज़ कर सकते हैं, कलर थीम चेंज कर सकते हैं एंड ऑल दैट. ये सब करना, ये सब करना ज़रूरी है क्योंकि जब आप ये सब करेंगे तब आप एक्चुअली जब प्लेटफॉर्म पे जाएंगे तो ये सब नॉर्मल लगेगा कि हाँ ये सब किया तो है। अरे ये बात यहाँ पे भी ख़त्म नहीं होती है। आप वॉच लिस्ट में डिटेल में देखिए, अलर्ट्स यहाँ पे लगा चुके हैं, न्यूज़ देख सकते हैं स्टॉक की, डेटा विंडो है, then you can look at some of the graphics.
Chat, there is a chat button here. क्या मैं बात कर सकता? अरे look at this, this is fabulous. लोग बात कर रहे हैं, लोग बात कर रहे हैं स्टॉक के ऊपर। तो that's what you need, you need a community, you need a platform where can people talk to each other. So ये सब मिलेगा जब आप दोस्तों ये सब का इस्तेमाल करेंगे। और, और तो और जो नॉर्मल ट्रेडर प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करते हैं ना टेक्निकल इंडिकेटर्स, वो पड़े हैं, जो मर्जी लीजिए। Then you can set alerts from here as well. Timeline change कर सकते हो, स्टॉक चेंज कर सकते हो if you want to. Candle chart नहीं पसंद तो लाइन चार्ट लगा दो, लाइन चार्ट नहीं पसंद तो एरिया चार्ट लगा दो, वट एवर यू वांट. ये सब करें तभी आपका सॉर्ट ऑफ जो अंडरस्टैंडिंग है मार्केट का रियल लेवल का रहेगा। सो दैट्स इट दोस्तों, virtual trading या paper trading किस तरह से करते हैं इसका डेमोन्स्ट्रेशन देने की कोशिश की, आपको पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म समझाया है। ऐसे और बहुत सारे फीचर्स हैं TradingView के जो हम आपके पास लेके आते रहेंगे समय दर समय। स्टॉक मार्केट में बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों, कुछ थ्योरेटिकल जो आपको स्टॉक पाठशाला के थ्रू, आपको कोर्सेज के थ्रू बताई जाती हैं, प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन भी दी जाती हैं वहाँ पे, और ये सब प्रैक्टिकल बातें साथ में आप लेके चलेंगे तो एक अच्छे ट्रेडर और अच्छे इन्वेस्टर बन सकते हैं। और यही हमारी एट अ Digital Blogger कोशिश है। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, TradingView का प्रो जानना है तो नीचे लिंक मिल जाएगा। बाय।